Hey guys, welcome back और एक नए वीडियो में। दोस्तों अगर आपके पास ANDROID डिवाइस है, आप चाहते हो gcam यूज करना, तो गाइस आज हम इस वीडियो में आपको बताऊंगा आपका Realme device के लिए बेस्ट gcam क्या होने वाला है। बहुत सारे यूजर को Realme का या फिर Oppo का जो स्टॉक कैमरा है वो पसंद नहीं आता है, तो आज हम इस वीडियो में एक छोटा सा कंपैरिजन भी करने वाला हूँ और आपके लिए एक बेस्ट gcam बताऊंगा जो आपका डिवाइस में फोटो खींचने का जो एक्सपीरियंस है वो आपको थोड़ा सा इम्प्रूव करने वाला है और आपका जो फोटो है वो बहुत ही मस्त आने वाला है। और गाइस ये जो, जो gcam आज इस वीडियो में आपको बताऊंगा ये लेटेस्ट है और आप कैसे इसको डाउनलोड कर सकते हो, इसके डाउनलोड करने के बाद क्या कुछ सेटिंग है, सब कुछ आपको बताऊंगा। आप वीडियो को एंड तक देखते रहिए। तो गाइस चलते हैं आज की इंटरेस्टिंग वीडियो के तरफ। दोस्तों gcam ओपन करने के बाद आपके सामने कुछ इस तरह इंटरफेस देखने को मिल जाएगा। जो टिपिकल gcam का इंटरफेस होता है वही आपको देखने को मिल जाएगा। यहाँ पे आपको बहुत सारे ऑप्शन मिल जाएगा। यहाँ पे देखिए आपको नाइट मोड मिल जाएगा, पोर्ट्रेट मोड मिल जाएगा, कैमरा मिल जाएगा, वीडियो मिल जाएगा और मोड ऑप्शन में देखिए आपको पैनोरमा और फोटो स्क्वायर जैसे बेहतरीन कुछ ऑप्शन मिल जाएगा। और गाइस ये जो gcam है यहाँ पे आपको देखिए स्लो मोशन का भी ऑप्शन मिल जाएगा वीडियो में, उसके साथ साथ आपको टाइम लैप्स का ऑप्शन मिल जाएगा। कैमरा में आपको आपको टेन एक्स तक जूम मिल जाएगा। आप यहाँ पे शायद देख सकते हो, मैं थोड़ा सा यहाँ पे जूम अप कर रहा हूँ। आप यहाँ पे देखिए टेन एक्स तक आपको जूम मिल जाएगा। तो आपको बहुत सारे न्यू न्यू फीचर्स मिल जाएगा इस gcam के साथ। और गाइस ये जो gcam है लेटेस्ट है, आप इसका फोटोज का इंटरफेस भी देख सकते हो, सेटिंग का यहाँ पे भी आपको बहुत सारे ऑप्शन ऐड किया जा रहा है जो पिछले बार या फिर जो पुराना वाला gcam था उसके साथ नहीं है। अब गाइस आता है कुछ सेटिंग आपको करना होगा इस gcam को इंस्टॉल और डाउनलोड करने के बाद। सबसे पहले आपको जस्ट कैमरा सेक्शन में जाना होगा। कैमरा सेक्शन में जाने के बाद ऊपर में आपको सेटिंग ऑप्शन में क्लिक करना है। यहाँ पे देखिए गाइस आपको मोर सेटिंग का ऑप्शन मिल जाएगा। सिंपली आप मोर सेटिंग ऑप्शन में जाना। मोर सेटिंग ऑप्शन में जाने के बाद बिल्कुल ऊपर में देखिए आपको एक ऑप्शन मिल जाएगा configuration of the mode. Simply उसमें क्लिक करना। उसमें क्लिक करने के बाद बिल्कुल ऊपर में देखिए आपको इंटरफेस का एक ऑप्शन मिल जाएगा। जस्ट यहाँ पे क्लिक करने बाद आप यहाँ पे देख लेना आपका डिवाइस में इन डिफॉल्ट पिक्सल थ्री सेट है या फिर नहीं। अगर इन डिफॉल्ट पिक्सल थ्री एक्सएल सेट है तो सिंपली आपको पिक्सल थ्री में सेट कर देना है। उसके बाद गाइस यहाँ पे आपको उसके नीचे एक ऑप्शन मिल जाएगा हार्डवेयर लेवल। यहाँ पे जस्ट सिंपली आपको ऑटो में सिलेक्ट करना। इन डिफॉल्ट अगर फुल रहता है तो सिंपली आप ऑटो में सिलेक्ट कर देना। इन दोनों सेटिंग का आपको इन डिफॉल्ट करना है। उसके बाद सिंपली बैक आना है और आपको नीचे की तरफ जाना होगा। नीचे की तरफ जाने के बाद आपको यहाँ पे और एक ऑप्शन मिल जाएगा। देखिए गाइस सेल्फी एज प्रीव्यू, ये जो ऑप्शन है ना इन डिफॉल्ट ऑफ रहेगा। आपको जस्ट इसको इनेबल कर देना। इसको इनेबल करने के बाद अगर आप कैमरा मोड से सेल्फी क्लिक करते हो ना, जो मिरर इमेज है वो यहाँ पे आ जाएगा। इन डिफॉल्ट ये जो ऑप्शन ऑफ रहेगा, आपको जस्ट इसको इनेबल कर देना। इन तीनों सेटिंग आपको डिवाइस में करना होगा। करने के बाद आपका gcam बिल्कुल रेडी हो चुका है फोटो लेने में। और गाइस इसका जो शटर स्पीड है आप यहाँ पे देखिए बहुत ही ज्यादा फास्ट है। मैं जैसे ही क्लिक किया यहाँ पे फोटो क्लिक हो रहा है, तो शटर स्पीड बहुत ही फास्ट देखने को मिल जाएगा। और इसके साथ मैंने एक छोटा सा कंपैरिजन भी इस वीडियो में देने वाला हूँ स्टॉक कैमरा वर्सेस gcam। तो आप वीडियो को देखते रहिए। उसके साथ साथ गाइस आपको ये भी बताऊंगा gcam का वर्जन क्या है और आप कैसे इस gcam को डाउनलोड कर सकते हो। आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में इसका लिंक नहीं मिलेगा, इसके लिए आप वीडियो को एंड तक देखना, मैं आपको बताऊंगा आप कैसे gcam को डाउनलोड कर सकते हो। स्टार्ट होता है कंपैरिजन। गाइस ये जो पिक्चर मैंने क्लिक किया ये gcam के साथ क्लिक किया और सुबह के वक्त मैंने इस फोटो को क्लिक किया। आप यहाँ पे देखिए ये नाइट मोड ऑन करके मैंने फोटो क्लिक किया था। आप साइड में देखिए जो लाइट का गैदरिंग है वो gcam बहुत ही मस्त किया है, लेकिन ये है स्टॉक कैमरे के साथ पिक्चर है। सेम डायरेक्शन से मैंने इस फोटो को क्लिक किया। लाइट तो बहुत ज्यादा गैदर कर रहा है स्टॉक कैमरा, लेकिन उसके साथ साथ दोस्तों जो डिटेल्स है वो अच्छी तरह से नहीं आ रहा है स्टॉक कैमरे के साथ। लेकिन gcam में आपको लाइट गैदरिंग के साथ साथ डिटेल्स भी बहुत ही मस्त देखने को मिलेगा। तो नाइट मोड का जो फोटो क्लियरिटी है वो आपको gcam में थोड़ा सा बेटर देखने को मिलेगा।
दोस्तों ये जो उसके साथ
फोटो है, जो पिक्चर है, यहाँ पे आपको सबसे बड़ा डिफरेंस देखने को मिलेगा gcam और स्टॉक कैमरा में रियलमी का। गाइस ये जो फोटो है मैंने gcam के साथ क्लिक किया और ये जो फोटो है मैंने स्टॉक कैमरे के साथ क्लिक किया है। आप यहाँ पे देख सकते हो जो स्काई का कलर है यहाँ पे आपको थोड़ा सा ज्यादा ब्लू देखने को मिल रहा है, तो इसी का आपको फर्क देखने को मिलेगा। जो gcam है वो ऑयल मेंटल फोटो क्लिक करके देता है, जो सेचुरेशन है वो थोड़ा सा आपको ज्यादा देखने को मिलेगा स्टॉक कैमरा में, लेकिन gcam में आपको ऑयल मेंटेन देखने को मिलेगा। दोनों का जो मेंटेन है वो बहुत ही मस्त करता है gcam। तो गाइस अगर आपका सोशल मीडिया रेडी थोड़ा सा बूस्टअप कलर पसंद है तो आप स्टॉक कैमरा यूज कर सकते हो रियलमी का। लेकिन अगर आपको ऑयल मेंटेन चाहिए, थोड़ा सा आपको बेटर डिटेल्स चाहिए तो आप gcam के साथ जा सकते हो। दोस्तों मैंने और एक फोटो क्लिक किया है स्काई का, आप यहाँ पे देख सकते हो ये जो फोटो है मैंने स्टॉक कैमरे के साथ क्लिक किया है रियलमी का। आप भी यहाँ पे देख सकते हो जो ब्लू है वो है थोड़ा सा आपको ज्यादा देखने को मिलेगा, लेकिन ये जो पिक्चर है मैंने gcam के साथ क्लिक किया है, यहाँ पे आपको ब्लू थोड़ा सा कम देखने को मिलेगा और ऑयल मेंटेन देखने को मिलेगा व्हाइट और ब्लू का, लेकिन इस फोटो में आपको थोड़ा सा ज्यादा ब्लू देखने को मिलेगा। इसलिए मैं बोल रहा हूँ अगर आप social media ready photo click करना चाहते हो, थोड़ा सा बूस्टअप फोटो क्लिक करना चाहते हो तो आप स्टॉक कैमरे के साथ जा सकते हो। लेकिन मुझे बहुत ही ज्यादा पसंद है gcam का पोर्ट्रेट मोड। मैंने ये जो फोटो क्लिक किया है पोर्ट्रेट मोड ऑन करके मैंने फोटो क्लिक किया है gcam और स्टॉक कैमरा में दोनों में। ये जो फोटो है ये स्टॉक कैमरा का फोटो है। आप यहाँ पे देखिए जो स्टॉक कैमरा का ये जो फ्लावर है डिटेल्स मिसिंग है।
और यहाँ पे जो फोकसिंग है ये भी नहीं हो रहा था स्टॉक कैमरे के साथ, लेकिन gcam का जो फोटो आप यहाँ पे देख सकते हो आपको बहुत ही अच्छा मेंटेनेंस देखने को मिलेगा और डिटेल्स भी आपको बहुत ही बेटर देखने को मिलेगा। और इसका जो फोकसिंग इशू था मुझे फेस करने के नहीं पड़ा है। और आप इस फ्लावर की तरफ देख सकते हो, ये gcam का फोटो है, आपको बहुत ही वेल मेंटेन डिटेल्स देखने को मिलेगा। लेकिन ये जो फोटो है मैंने स्टॉक कैमरे के साथ क्लिक किया, यहाँ पे देखिए जो पिक्चर है पीछे की तरफ व्हाइट हाउस हो चुका है, डिटेल्स भी नहीं है, फोकस भी नहीं हो रहा था। तो गाइस अगर आप पोर्ट्रेट मोड यूज करना चाहते हो तो आप मस्ट भी gcam यूज करना। gcam का जो पोर्ट्रेट मोड में बहुत ही अच्छा है। दोस्तों आप जान लेते हैं आप कैसे इसको डाउनलोड कर सकते हो, इसका वर्जन क्या है। तो गाइस सबसे पहले चलते हैं इसका ऐप इन्फो की तरफ। तो फ्रेंड देखिए इसका वर्जन है 8.6.26, ये लेटेस्ट है, यही सीरीज का है। अगर आपका डिवाइस लेटेस्ट है मतलब नया वाला डिवाइस है तब आप आपका डिवाइस में इस gcam को यूज करना 8.6। अगर आपका डिवाइस थोड़ा सा पुराना हो चुका है जैसे कि Realme 8 सीरीज या फिर 7 सीरीज या फिर 6 सीरीज, तो आप इसका 8.5 वाला वर्जन को डाउनलोड करना। इन दोनों वर्जन का लिंक मैंने दे दूंगा कहां पे, फर्स्ट कमेंट में। तो गाइज आपका इस जो लिंक है डिस्क्रिप्शन बॉक्स में नहीं मिलेगा, आप फर्स्ट कमेंट में जाना, मैं वहां पे दोनों का लिंक पिन अप कर दूंगा। तो यार अच्छा वीडियो इतना ही था। और एक बात, all my family member I wish you happy Diwali. आप सभी ने बहुत ज्यादा एंजॉय करना और सभी को फिर से हैप्पी दिवाली। तो यार मिलते हैं और एक इंटरेस्टिंग वीडियो के साथ, तब तक टाटा गुड बाय, जय हिंद।